Hello students, आज हम इस वीडियो में company Law पेपर में एक छोटा सा टॉपिक आता है that is doctrine of ultra vires, हम उसको डिस्कस करेंगे। तो ये जो ultra Vires है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है company Law पेपर में, सब्जेक्टिव के लिए भी इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट्स में भी, लॉन्ग क्वेश्चन में भी इसके इफेक्ट से रिलेट करके पूछ लेते हैं, और MCQ के लिए तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही है। तो अगर हम doctrine of ultra Vires की बात करते हैं तो पहले देखते हैं ये किस चैप्टर्स को कवर करता है, कहाँ से ये आया है। तो ये एक्चुअली जब हम Memorandum of Association को पढ़ते हैं, MOA जब हम डील कर रहे होते हैं company Law में, तो उसी के अंदर ये सब टॉपिक आता है doctrine of ultra vires, right. अब इसका पहले लिटरल इंटरप्रिटेशन कर लेते हैं। तो doctrine एक मीन्स क्या हो जाता है, doctrine मीन्स जस्ट स्टेटमेंट या कोई थियरी। और वायरस, वायरस की स्पेलिंग यहाँ थोड़ी डिफरेंट है नॉर्मल वायरस की स्पेलिंग से। यहाँ पे है VIRES। तो ये स्पेलिंग कहाँ से आई, ये लैटिन वर्ड है। तो इसका जब लिटरल मीनिंग करते हैं तो ये आता है कि बियॉन्ड द पावर। तो कोई भी चीज़ जब आप अपने पावर के बियॉन्ड करेंगे तो that is ultra vires, right. अब अगर हम company Law की बात कर रहे हैं तो company Law में doctrine of ultra Vires क्या होगी कि जब company कोई भी चीज़ अपने पावर के बियॉन्ड करती है, कोई भी एक्ट अपने पावर के बियॉन्ड करती है, तो वो क्या कहलाता है, ultra vires. So we can say that कि any act done by the company beyond the scope of its power is ultra vires. Normally it is, that is ultra vires. So एक चीज़ यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको समझना होगा वो ये कि आपकी पावर कहाँ दी जाती है, राइट right? आप बीइंग एन company आप क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो। तो आपका चार्टर डॉक्यूमेंट क्या होता है, Memorandum of Association. तो अल्टीमेटली मीनिंग हुई कि जो आपके Memorandum of Association में बातें कही गई हैं, जो आपको पावर है कि आप ये काम कर सकते हो, ये काम कर सकते हो, ये बात कहाँ है आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज में। तो जो आपके MOA के ऑब्जेक्ट क्लॉज में दिया गया है, जब कभी भी आप उसके बियॉन्ड काम करते हैं, मतलब आपका ऑब्जेक्ट क्लॉज कुछ भी कह रहा है कि आप ये काम करिए, चाहे वो एक्सप्रेस हो चाहे वो इम्प्लाइड है, अगर आप उसके बियॉन्ड जाके कोई काम करते हैं जो उससे बिल्कुल रिलेट नहीं कर रहा हो, उसकी हेल्प के लिए नहीं, उस, उस ऑब्जेक्ट को अटेंड करने के लिए ना हो, ना ही उससे रिलेट कर रहा हो, तो हम उस चीज़ को क्या कर देते हैं कि ये बियॉन्ड द पावर हो गया, बियॉन्ड द अथॉरिटी हो गया। तो अल्टीमेटली जब MOA के ऑब्जेक्ट क्लॉज के अंदर जो भी चीज़ें कही गई हैं एक्सप्रेस या इम्प्लाइड फॉर्म में, अब अगर आप उसके अकॉर्डिंग एक्ट नहीं कर रहे हैं, उसके बाहर जाके आप कोई काम करते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, ultra vires, doctrine of ultra vires, right. तो बेसिकली MOA के बियॉन्ड जाना आपका फर्स्ट थिंग इंपॉर्टेंट जो है इसमें, ये आपको याद रखना। अब अगर आपने कोई ऐसा एक्ट कर दिया जो कि ultra Vires है, राइट, जो आपके बियॉन्ड द पावर था, तो अगर आपने ऐसा एक्ट कर दिया तो वो एक्ट का लीगल स्टेटस क्या होगा, वो एक्ट क्या कहलाएगी।
तो वो एक्ट क्या हो जाएगी, पूरी तरीके से वॉइड एब इनिशियो हो जाएगी, नल एंड वॉइड हो जाएगी, मतलब उसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं रहेगा। अगर आपने कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, कोई ऐसा एग्रीमेंट कर लिया जिसको करने की पावर आपका एमओए आपको देता ही नहीं है, आपके चार्टर डॉक्यूमेंट्स आपको दे ही नहीं रहे हैं, आपके ऑब्जेक्ट में ऐसा कोई पावर आपको है ही नहीं है, फिर भी आपने कोई ऐसा एग्रीमेंट और कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, नल एंड वॉइड हो जाएगा। मतलब आप उस पर कोई स्यू नहीं कर सकते, कोई केस फाइल नहीं कर सकते हैं, या उसके लिए आप किसी थर्ड पार्ट, उससे रिलेटेड किसी थर्ड पार्टी के पे केस आप नहीं कर सकते हैं, तो पूरी तरीके से वॉइड हो गया, बेकार हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ आपके याद रखिएगा कि अगर कोई ultra Vires एक्ट है तो उसका जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा, वो वॉइड होगा, नल एंड वॉइड होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ जो इसमें इंपॉर्टेंट होती है जिससे क्वेश्चंस आते हैं कि doctrine of ultra Vires पहली बार कैसे आया, तो first pronounce by Ashbury railway carriage case में। ये कब की हुआ था, जो Ashbury railway carriage and iron company limited versus Ritchie का जो केस था, इस केस के थ्रू ही doctrine of ultra Vires का कॉन्सेप्ट आया है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम इस केस के बारे में भी समझ लेते हैं तो आपको आगे के लिए हेल्प होगी। ये जो केस है वो 1875 में आया हुआ केस था। और अब इस केस का मतलब समझिए कि देखिए, एक Ashbury railway carriage and iron company limited है, तो ये रेलवे कैरेज company है, ठीक है। तो ये इस कम-, जो एशबरी company थी, इसमें इसका मेन ऑब्जेक्ट एमओए में जो उसका ऑब्जेक्ट दिया गया था वो था कि ये जो रेलवे के इंजन्स वगैरह हैं उनको वो बना सकते हैं, उसको सेल कर सकते हैं, उसको लेंड कर सकते हैं, हायर कर सकते हैं, ये, ये काम कर सकते हैं जो भी रेलवे से रिलेटेड है, बोगन वगैरह है, रेलवे की लाइंस हैं, ठीक है, तो इंजन विंजन है, इन सब के लिए इनके ऑब्जेक्ट क्लॉज में इनको ये पावर दी गई थी कि मेक करना, ठीक है, आप बाय कर सकते हो, सेल, सेल कर सकते हो, आप हायर कर सकते हो, आप लेंड कर सकते हो, आप ये काम कर सकते हो। अब इनको बेल्जियम की गवर्नमेंट के थ्रू एक अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट मिला कि आपको रेलवे लाइन बिछानी है, लेकिन इनके पास ऑलरेडी बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट चल रहे थे एशबरी company के पास, तो ये इसको, इस कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट कर पाने के लिए, कंप्लीट कर पाने की कैपेसिटी में नहीं थी, पर ये अच्छा कॉन्ट्रैक्ट था और ये छोड़ना नहीं चाहते थे। तो इन्होंने एक रिची पर्सन, मतलब रिची थे, उनसे कॉन्टैक्ट किया और उनको बोला कि आप मेरी जगह पे ये काम कर लो, कॉन्ट्रैक्ट तो मुझे मिला हुआ है पर मैं आपको असाइन करता हूँ कि आप ये कंप्लीट कर दो। अब रिची के पास सब कुछ तो था पर उसके पास पैसे नहीं थे कि वो उस काम को कंप्लीट कर सकता है। तो एशबरी company ने ये कहा कि चूंकि मेरा कॉन्ट्रैक्ट है तो फाइनेंस मैं आपको कर दूंगा, मैं आपको फाइनेंस करता हूँ, आप रेलवे लाइन जो है बिछाइए, राइट। बाद में कुछ ऐसा आया कि जो शेयर होल्डर्स थे उन्होंने कहा कि देखिए आपको फाइनेंस करने की पावर आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज में नहीं दी गई है, आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज में क्या कहा गया है कि आप रेलवे इंजन्स के लिए ये जो कैरेज वगैरह ये सब जो भी सामान है आप इनके लिए इनको आप खरीद सकते हो, बना सकते हो, सेल कर सकते हो, लेंड कर सकते हो, राइट, हायर पे कर सकते हो, लेकिन आप किसी company को, किसी को इसको बनाने के लिए पैसे फाइनेंस नहीं कर सकते, उनको दे नहीं सकते हो, ऐसा आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज में नहीं है। तो ये क्या हो गया, आपके बियॉन्ड द पावर हो गया।
सो ये गलत है। तो जब एशबरी company ने ये बातें आपकी रिची को बताई तो उस केस में थोड़ा सा प्रॉब्लम आया, रिची इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ना नहीं चाह रहे थे और इश्यूज़ आए, तो ये इश्यूज़ बहुत आगे बढ़ गए क्योंकि केस किसके बीच में है, Ashbury railway carriage limited iron company limited versus Ritchie है, तो मतलब पार्टीज़ यही दोनों थी, रिची एंड एशबरी company थी। तो जब केस आगे बढ़ गया तो फिर इनका मांगना था, एशबरी का मानना था कि आप मेरे जो पैसे मैंने आपको फाइनेंस करके दिए हैं वो मेरा वापस कर दीजिए, और रिची इस चीज़ के लिए रेडी नहीं थे। तो केस आगे हो गया, केस गया और वहाँ पे ये डिसीज़न आया कि बिल्कुल ये बात सच है कि ये जो चीज़ की गई है एशबरी के थ्रू वो उनके पावर के बियॉन्ड है, और जब पावर के बियॉन्ड है तो वो ये काम करने के लिए लीगल है ही नहीं है, ये तो पूरी तरीके से वॉइड हो गया। तो आप इस तरह के किसी कॉन्ट्रैक्ट में आ ही नहीं सकते हैं। मतलब जो एशबरी और रिची के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ था कि आप रेलवे लाइन बिछाइए, हम आपको फाइनेंस कर दे रहे हैं, अब एशबरी पैसे मांगने लग गई थी कि नहीं मेरा वापस कर दो भैया, मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट में नहीं रहना है। लेकिन अब उसी कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे ऐश, रिची कहते हैं हम पैसे वापस नहीं करेंगे, हमारा पर्पस जो है हम वो पर्पस कंप्लीट कर रहे हैं। तो केस क्या हो गया कि भाई ये कॉन्ट्रैक्ट ही वॉइड है, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट लीगल है ही नहीं है, आपको ये फाइनेंस कर ही नहीं सकते क्योंकि ये इनके पावर के बियॉन्ड है। ठीक है, तो अब यहाँ से जो कॉन्सेप्ट निकल के आया that is ultra vires, doctrine of ultra vires. तो ये कई बार पूछा जाता है कि doctrine of ultra Vires किस केस से आया, किस केस से प्रोनाउंस्ड हुआ था। तो ये क्या हो गया आपका Ashbury railway carriage and iron company limited versus Ritchie case से ये केस, ये कॉन्सेप्ट ड्राइव्ड हुआ था। ये आपको याद रखना चाहिए, ये अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आप शायद मिस कर रहे हो या आपके दिमाग में क्वेरीज आनी चाहिए कि अगर ऐसा कुछ है कि मतलब हमारा एमओए का ऑब्जेक्ट क्लॉज हमें परमिट नहीं कर रहा है और इस वजह से हमने और हमने कोई एक्ट कर दिया वो वॉइड हो जा रही है, तो क्यों नहीं हम इसको, हम इसमें अल्टरेशन कर सकते हैं, क्योंकि एमओए, एमओए में अल्टरेशन तो पॉसिबल है, आपके एओए में, Article of Association में भी, मेमोरेंडम ऑफ Association में भी, सभी जगह अल्टरेशन पॉसिबल है। तो क्यों नहीं शेयर होल्डर्स मिलकर इसको अल्टर कर लेते हैं, अल्टरेशन कर देते हैं और फिर इसे वैलिड कर देते हैं। तो याद रखिएगा ये चीज़ कि एमओए में आप कभी भी जब कोई चीज़ अल्टर करते हैं, अल्टरेशन करते हैं, तो प्रॉस्पेक्टिव इफेक्ट से अल्टरेशन होती है, ना कि रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से, इफेक्ट से होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आज मैंने अल्टरेशन की तो जो भी अल्टरेशन की है ना वो आज के बाद के लिए इफेक्ट में है, प्रॉस्पेक्टिव है, मतलब आज से फ्यूचर के लिए ये हो गया। रेट्रोस्पेक्टिव नहीं हो गया कि बैक डेट से ये अप्लाइड हो जाएगा, जो मैंने आज डिसीजन लिया, जो मैंने आज चेंज किया, वो बैक डेट से अप्लाइड हो गया, ये retrospective effect हो गया। ऐसा पॉसिबल एमओए के अल्टरेशन में नहीं होता है। तो अगर आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसा कर लिया है जो ऑलरेडी हो चुका है और फिर अब आप अल्टर करके उसको सोच रहे हो कि शेयर होल्डिंग उसमें कंसेंट दे दें, चाहे वो एनोनिमस कंसेंट क्यों ना हो, मतलब सब मिल के ही क्यों ना एग्री करें, फिर भी ये वॉइड ही होगा। क्यों? क्योंकि आप इसे retrospective effect से नहीं कर सकते ना। अब आज के बाद जब करोगे तब होगा पॉसिबल ना, लेकिन आप तो कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हो तब ये वॉइड हुआ है, तो इसीलिए ऐसा नहीं हो सकता है, याद रखिएगा ये चीज़। तो एमओए में क्या हो गया, एमओए में जो भी अल्ट्रेशन होता है वो प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से होता है, ना कि retrospective effect से होता है। That's why ये ultra Vires की कैटेगरी में आ जाता है। क्लियर है? एक चीज़ और इसमें जो MCQs के फॉर्म में पूछ लिया जाता है कि doctrine of ultra Vires किसको प्रोटेक्ट करता है, तो याद रखिएगा ये शेयर होल्डर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है, ये क्रेडिटर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है कि जो फंडिंग, जो पैसे उनके हैं, जो उन्होंने लगाए हैं, जो या Company में जो पैसे उनको मिलने हैं, ये कहीं गलत जगह इस्तेमाल ना हो, ऐसी जगह यूज़ ना हो जिसके लिए उन्होंने दिया ही नहीं था। अगर आप Company में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप ये सोच के इन्वेस्ट कर रहे हो ना, Company का बिजनेस ये है, Company ये काम करेगी तो ऐसा प्रॉफिट कमाएगी तो मुझे रिटर्न मिलेगा। कल को Company वो काम ही नहीं कर रही है, वो कुछ और ही करने लग जा रही है, तो ये किसको प्रोटेक्ट कर रहा है? शेयर होल्डर्स को प्रोटेक्ट कर रहा है, क्रेडिटर्स को प्रोटेक्ट करता है, इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करता है। तो दैट्स वाई ultra Vires क्या होता है, ये प्रोटेस्ट करता है interest of the share holders and creditors, उनके फंड्स को इंश्योर करता है। क्लियर है? तो ये कई बार क्वेश्चंस में पूछा जाता है। सो, हमने बेसिकली क्या क्या देख लिया, हमने देखा कि doctrine of ultra Vires क्या होता है, जो कि जब Company बियॉन्ड द पावर कोई भी एक्ट करती है that is ultra Vires. दूसरा हमने देखा कि अगर कोई ऐसा एक्ट हुआ है तो उसका लीगल स्टेटस क्या है, तो that is that is null and void, पूरा तरह से वॉइड अब इनिशियो हो गया। और हमने क्या देखा कि अगर ऐसा कुछ ultra Vires का एक्ट हुआ है तो चाह कर भी जो पूरे शेयर होल्डर्स हैं वो इसको रेटिफाइड नहीं कर सकते, मतलब इसको अपनी कंसेंट देके सही कर दें, ऐसा वो कभी नहीं कर सकते हैं। क्लियर? हमने ये भी देखा कि ultra Vires का लिटरल मीनिंग, मतलब अगर हम लॉजिकली मीनिंग निकालें तो इसका मतलब हुआ कि जब कभी भी आप कोई भी चीज़ ऐसे करते हैं जो एमओए के ऑब्जेक्ट क्लॉज के बियॉन्ड में है तो वो ultra Vires बन जाती है। ठीक है, शेयर कैपिटल की बात नहीं कर रही हूँ, ऑब्जेक्ट क्लॉज के बियॉन्ड में है तो वो क्या बन जाती है, ultra Vires बन जाती है। राइट right? इसके अलावा हमने देखा कि doctrine of ultra Vires किसको किसको प्रोटेक्ट करती है, तो हमने आपसे बात कही कि ये शेयर होल्डर्स को, क्रेडिटर्स को, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करती है। राइट हमने ये भी देखा कि ये वर्ड जो है वो कहाँ से प्रोनाउंस हुआ, तो हमने Ashbury railway carriage and iron company limited का केस भी डिस्कस कर लिया। ओके, सो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। लेकिन एक चीज़ और इसके साथ मैं आपको बता दूँ कि सपोज़ करिए आपसे बोला गया कि कोई Company ने कोई ऐसा एक्ट किया जो कि directors acts ultra vires the directors, मतलब डायरेक्टर्स ने अपने पावर के बियॉन्ड कोई काम किया, तो ये भी तो ultra Vires हो गया, क्योंकि डायरेक्टर्स की पावर जितनी की थी उससे बियॉन्ड वो काम कर रहा, तो that is also ultra vires. लेकिन ये ultra Vires रेटिफाइड किया जा सकता है, क्यों? क्योंकि ये विद इन पावर हो गया ना भाई। ठीक है, Company के विद Company के बियॉन्ड पावर नहीं, Company के पावर में है, Company के मेंबर्स, Company के लोग चाहें तो उसको रेटिफाइड करके डायरेक्टर्स को ये पावर दे सकते हैं और डायरेक्टर्स ये कर सकते हैं, क्योंकि वो Article of Association से कहीं ना कहीं कनेक्ट हो सकता है। देखिए एक हायरार्की होती है, एक होता है सबसे पहले सबसे लोवेस्ट लेवल पे देखो तो डायरेक्टर हो गया, ठीक है। डायरेक्टर अगर कुछ काम करता है तो वो उसकी परमिशन उसको कहाँ से मिलती है, वो क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता, उसकी पावर कहाँ लिखी होती है, एओए में लिखी होती है, Article of Association से। तो उससे बड़ा कौन हो गया, Article of Association. तो कल को डायरेक्टर कोई चीज़ करता है तो हम Article of Association में अमेंडमेंट करके, मतलब उसमें अल्टरेशन करके उस चीज़ को रेटिफाइड कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो अगर कहा गया कि डायरेक्टर ने कोई चीज़ ultra Vires एक्ट किया है तो क्या वो रेटिफाइड है? यस, वो रेटिफाइड है। आप ultra Vires का नाम सुनते ही इसको बस आप ये मत कर दीजिएगा कि रेटिफाइड कंडीशन में नहीं है। Company का ultra Vires रेटिफाइड कंडीशन में नहीं होता, क्योंकि वो एमओए की बात हो गया।
अदरवाइज ये रेटिफाइड पोजीशन में है। तो अगर डायरेक्टर का हुआ तो ultra Vires अगर कुछ है तो रेटिफाइड कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो डायरेक्टर, डायरेक्टर से ऊपर कौन आ गया, एओए आ गया। अगर एओए से ऊपर कौन आता है, एमओए आ गया, राइट। और एमओए के ऊपर कौन आ गया, आपका कंपनीज एक्ट आ गया। तो अगर एओए में कुछ गड़बड़ है, कोई एक्ट ऐसा किया गया जो एओए के पावर के बियॉन्ड थी, ultra Vires एक्ट है जो कि आर्टिकल से रिलेटेड है, तो उस केस में हम आर्टिकल्स को भी स्पेशल रेजोल्यूशन के थ्रू रेटिफाइड कर सकते हैं। एक जनरल मीटिंग शेयरहोल्डर्स की बुलाएंगे और हम उसको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करा के उसे रेटिफाई कर सकते हैं, आर्टिकल को भी, ठीक है, उसके ultra Vires को भी, वो भी रेटिफेबल है। डायरेक्टर का वो भी रेटिफेबल है। किसका रेटिफेबल नहीं है, जो company का या मेमोरेंडम का ultra Vires होता है वो रेटिफाइड नहीं किया जा सकता है, चाहे सारे शेयर होल्डर्स मिलकर भी अपनी कंसेंट दें, unanimous consent of all the shareholder, but still it's not be ratified condition, वो रेटिफाइड कंडीशन में नहीं हो सकता। ओके, सो ये याद रखिएगा। तो अल्ट्रा आर्टिकल्स का हो सकता है, डायरेक्टर्स का रेटिफाइड हो सकता है, पर company मेमोरेंडम का नहीं हो सकता है। तो इसकी हायरार्की क्या होती है, सबसे छोटा डायरेक्टर हो गया, देन एओए हो गया, देन एमओए हो गया। तो आर्टिकल्स अगर कुछ डायरेक्टर्स का प्रॉब्लम है तो एओए क्लियर कर देंगे, एओए का प्रॉब्लम है तो भी एमओए में बात करके हम एओए में क्लियर करवा सकते हैं। एमओए में ही गड़बड़ी कर दी हो तो, तो कोई ऑप्शन ही नहीं है भाई, फिर तो रेटिफाइड नहीं हो सकता है। ओके, सो आई थिंक आपको doctrine of ultra vires clear हुआ होगा, इनके केसेस के बारे में आपको क्लैरिटी आई होगी और इससे रिलेटेड कई एमसीक्यूज आपसे जनरली पूछे जा सकते हैं, जैसे act done by company beyond its power are termed as, वो क्या होगा, इंट्रा वायरस, ultra Vires, तो बेटा ऑब्वियस सी बात है वो ultra Vires है। इंट्रा वायरस जस्ट इसका अपोजिट होता है, within the limit, within the power, that is intra vires, ultra beyond the power, right. तो ये कुछ ऐसे ही ऐसे क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.